किसान भाइयों नमस्कार, मैं doctor S K Tehlan, Suresh Kumar Tehlan. मैं आपको आज मसाले वाली फसलों के बारे में बताऊंगा। मैं सब्जी विज्ञान विभाग में प्रोफेसर हूं यहाँ पे, और इसमें जो मसाले वाली फसलें हैं इसमें मुख्यतः तीन फसलें हैं जो किसान भाइयों के लिए काफ़ी लाभदायक हो सकती हैं। इनमें मेथी, धनिया, सौंफ। और इनमें से जो मेथी और धनिया है इसको आप दो तरीके से लगा सकते हो, पत्तों के लिए भी और बीज के लिए भी, मसाले के लिए भी। और जो इनका बिजाई का समय है वो मेथी के लिए आप अगर पत्तों के लिए लगाना है तो सितंबर से लेके मार्च तक, और अगर बीज के लिए लगाना है, मसाले के लिए लगाना है तो जो एक से पंद्रह नवंबर है वो इसका सही उपयुक्त समय है। और धनिए के लिए अगर जैसे पत्तों के लिए लगाना है तो आपको सितंबर से लेके मार्च तक, और अगर आपको मसाले के लिए लगाना है तो एक से पंद्रह नवंबर इसका बिजाई का उपयुक्त समय है। और सौंफ में अगर सौंफ को आपने लगाना है तो ये अक्टूबर का जो दूसरा पाक्षिक है एक से पंद्रह अक्टूबर, उसमें पंद्रह से तीस अक्टूबर वहाँ उसमें आपने इसकी बिजाई करनी है। और इसमें जब आप बिजाई करते हो एक बात का आपने ज़रूर ध्यान रखना है कि हमेशा बिजाई आपने बदतर कंडीशन में करनी है। और धनिए के मामले में एक बात ज़रूर ध्यान रखना आपने, क्योंकि इसमें एक बीज में दो बीज होते हैं, तो आपने बीज को दो फाड़ा करके दो भागों में बांट के तभी आपने इसकी बिजाई करनी है। तो इसमें जो बिजाई करोगे आप, बिजाई का तरीका है इसमें जो मेथी है, मेथी में आपने लाइन से लाइन की दूरी तीस सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी दस सेंटीमीटर रखनी है। और धनिए के लिए लाइन से लाइन की दूरी तीस से पैंतालीस सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी बीस सेंटीमीटर। और सौंफ के लिए पौधे से पौधे की दूरी, लाइन से लाइन की दूरी पैंतालीस सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी बीस सेंटीमीटर। तो किसान भाइयों, अगर आप इन फसलों को लगाओगे तो इसमें आप काफ़ी फ़ायदा ले सकते हो। धनिए के लिए मैं किसान भाइयों को एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहूँगा। अकबी की धनिए में दो तरह की किस्में होती हैं, एक पत्तों वाली और एक जो मसाले वाली। तो इसमें एक बहुत फ़र्क है। कई बार किसान भाई बाहर जब बीज लेने के लिए जाते हैं तो बीज लेके आते हैं तो वो सोचते हैं कि मैं तो पत्तों के लिए लेके आया हूँ, लेकिन उसमें एकदम से फ्लावरिंग आ जाती है। तो जब आप पत्तों के लिए बीज लेने जाते हो तो एक बात का ध्यान रखना, जो पत्तों वाला बीज होता है उस किस्म का बीज हमेशा छोटा और गोल होता है, और जो मसाले वाली का जो बीज है उसका दाना मोटा और चपटा होता है। तो किसान भाई अगर ये मतलब बिजाई करना चाहते हैं तो आप इन फसलों को लगा सकते हो। और किसान भाइयों के लिए खास बात और है, जब किसान भाई आप जब आपकी कपास की फसल और या धान की फसल जब ख़त्म होती है तो उसके बाद गेहूं की फसल जब आप तैयार करते हो, गेहूं की फसल के लिए बिजाई के लिए जब खेत तैयार करते हो तो आपके पास डेढ़ से दो, डेढ़ महीना, एक से डेढ़ महीना आपके पास होता है। तो उस टाइम पे आप पत्तों के लिए मेथी और धनिया लगा सकते हैं और कम से कम मैं बताऊँ आपको कम से कम पंद्रह हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से आप इनकम ले सकते हैं, ताकि आपकी जो गेहूं की फसल है उसका पूरा पूरा खर्चा आपका निकल सकता है। और एक बात ध्यान देने योग्य और है, इसमें जो मुख्यतः बीमारी आती है मेथी में, मेथी में एक तो सफ़ेद चूनी रोग आता है और एक डायनी मिल्लू आती है। और ये डायनी मिल्लू जो आती है ये लगभग फरवरी के महीने में आती है, जब थोड़ा सा आपकी जो जो इन्वायरमेंट में नमी ज़्यादा हो जाती है तो उस टाइम अगर आपको लगता है उसमें क्या होगा, पत्तों के नीचे थोड़ा जाड़ा सा लग जाएगा, फंगस सी लग जाएगी और ऊपर से पत्ते गोल चक्कर से ब्राउन कलर के हो जाएँगे। तो अगर ये सिम्टम आपको दिखाई देते हैं तो एक जो डाइथेन एम पैंतालीस जो मैनकोजेब दवाई आती है उसका दो ग्राम प्रति लीटर पानी में मिला के आप स्प्रे कर सकते हैं। अब उसके बाद सफ़ेद चूनी रोग है, ये लगभग लगभग मार्च के आखिर में आता है जब फसल पकने के लिए तैयार होती है, तो इसका ज़्यादा लॉस नहीं होता। कई बार क्या होता है जब फसल पक जाती है तभी ये आती है। अगर वो आपको दिखाई देता है तो आप जो सल्फेक्स या कैराथेन नामक दवा आती है उसका एक स्प्रे करते हैं तो आप ये कंट्रोल हो सकता है। और जो कीड़े की बात है इसमें जहाँ तक, इसमें जो हमारा एफिड जो चेपा है वो आता है, तो अगर मान लिया इस तरह की कोई भी है, कोई भी इंसेक्टिसाइड अगर आप स्प्रे कर दोगे ये आराम से कंट्रोल हो जाता है। इसी तरह धनिए में जो बीमारी आती है इसमें सबसे ज़्यादा एक जो मसाले वाली जो फसल आप लेते हैं उसमें एक बड़ी दिक्कत आती है, इसमें जो तना गांठ रोग आता है एक, जिसे स्टेम गाल बोलते हैं। इसमें क्या है, ये सोए मिट्टी से भी, ज़मीन से भी आता है और बीज से भी आता है। तो किसान भाई जिस एरिया में अगर तना गांठ रोग आता है उसमें किसान भाई एक बात का ज़रूर ध्यान रखें, उसमें जो बीज उपचार ज़रूर करें। बाविस्टिन नामक जो दवा आती है हमारी, उसका दो ग्राम प्रति, दो से तीन ग्राम प्रति के जी बीज के हिसाब से अगर उसको आप बीज बिजाई बिजाई से पहले लगा लोगे तो वो आगे काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाता है। तो किसान भाई अगर ये इन चीज़ों का आप ध्यान रखोगे तो ये काफ़ी हद तक आप काफ़ी अच्छी फसल ले सकते हो। और जहाँ तक सौंफ की बात है, सौंफ में किसान भाइयों को कहना चाहूँगा कि सौंफ एक जो है वो छः से सात महीने की क्रॉप है। तो आप किसान भाई जिसके पास छः से सात महीने हैं वही किसान भाई सौंफ के लिए जाएँ। और लेकिन सौंफ की फसल के लिए हमारा जो जो हिसार का और जो ये है जो रेतीला इलाका सारा, ये काफ़ी उपयुक्त है। सौंफ की बिजाई आप जो मैंने बताया था कि पंद्रह अक्टूबर से लेकर तीस अक्टूबर तक आपने बिजाई कर देनी है। और इसमें एक बात ध्यान रखनी है, जो लाइन से लाइन की दूरी है वो पैंतालीस सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी है वो आपने बीस सेंटीमीटर रखनी है। और जो बीज की मात्रा है वो मेथी में आठ से दस किलोग्राम प्रति एकड़, धनिए में अगर आप उसको पत्तों के लिए करते हो तो छः से सात किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, और अगर मसाले के लिए करते हो तो आपको चार से पाँच किलो किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपने लगाना है। और सौंफ में जो बीज की मात्रा है वो तीन से चार किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपने उसकी बिजाई करनी है। तो किसान भाइयों, और इसमें सबसे बड़ी बात क्या है, जब एक तो आपने क्या ध्यान रखना है, इसको जो जब ये पक जाता है तो उस समय एक सही समय पे आपने इसको ऐसी कटाई करनी है, क्योंकि अगर मान लिया उस टाइम पे आपने छोड़ दिया तो ये झड़ भी जाएगा और ब्लैक थोड़ा सा काला काला भी हो जाएगा। तो इसलिए जब धनिए में जब 50 परसेंट पौधे जब वो उसे ब्राउन कलर के हो जाते हैं, उसके अम्बल ब्राउन कलर के होते थे, उसे जो गुच्छे होते हैं, तो जब आपने उसे दराती से काट के अलग से उसको काट लेना है और मतलब 10 से 12 दिन के लिए उसे सुखाना है, उसके फिर डंडियों से झाड़ लेना है। इसी तरह से मेथी में भी जब 50 परसेंट प्रतिशत जो फलियाँ हैं वो भूरे कलर की हो जाती हैं, तब आपने उसको काट लेना है। अगर उसे बाद में करोगे तो काफ़ी मेथी खेत में झड़ भी जाती है। और सौंफ में क्या है, सौंफ की जो है उसमें जो हमारे अम्बल है उसमें जो 50 प्रतिशत अम्बल जो है, जो गुच्छे हैं, जो ब्राउन कलर के हो जाते हैं, तब आपने उसको हार्वेस्ट कर लेना है और उसको छाया में सुखाना है। सौंफ में क्या है, सौंफ हम दो तरीके से यूज़ करते हैं, एक तो चबाने के लिए, दूसरा क्या है जो मसाले के लिए। जो हमारे जो खाने के बाद जो हम चबाते हैं उस सौंफ के लिए क्या है, वो हम हमें कच्ची हार्वेस्ट करनी पड़ती है। जब जो फूल के बाद जब ये स्टेज आती है 25 से 30 दिन के बाद, जब उसमें थोड़ा सा जो हमारा शक्कर की मात्रा थोड़ी ज़्यादा हो जाती है और दूध सा बनना स्टार्ट हो जाता है, तो उस टाइम पर अगर आप उसको चबा के देखोगे तो आपको काफ़ी मिठास महसूस होगा। अगर वो स्टेज है तो आपने उस अम्बल को काट लेना है और उनको छाया में सुखाना है, नहीं तो अगर छाया में धूप लगी तो थोड़ा ब्लैक कलर का हो जाएगा। तो आप इस बात का जब आप ध्यान रखोगे तो इन चीज़ों का आपने ज़रूर ध्यान रखना है। और जो आपका इसमें जो पानी की मात्रा है, जो इरिगेशन की है, वो लगभग लगभग जो मेथी और धनिया में तीन से चार और सौंफ में छः से सात की पानी की आपको ज़रूरत पड़ेगी। अगर पानी आपके पास कम है तो आप एक बात का ज़रूर ध्यान रखें, जो मेथी और धनिया है इसमें आपने एक तो बहत्तर कंडीशन में तो आप बिजाई करोगे, उसके बाद जब एक ब्रांच जब सब शाखाएँ निकलनी स्टार्ट होती है, एक पानी जब लगाना है, एक फूल आने पे लगाना है और एक जब उसमें बीज बनने लगता है तब आपने उसका उसमें पानी लगाना है। इसी तरह से धनिया में जब एक तो ब्रांचिंग स्टार्ट होती है, उसके बाद जब बीज बनना स्टार्ट होता है और ती, तीसरा जब उसमें फूल आते हैं, ये आपने ज़रूर ध्यान रखना है। और किसान जैसे आप देख रहे हो, ये हमारी जो सामने धनिया की किस्म है, ये डी एस दो सौ अट्ठाईस है, ये अभी मतलब एक साल में सीड चेन में आ जाएगी। ये हमारी पत्तों के लिए है। इसमें आप क्या है, दो कटाई लेने के बाद या बीज के लिए इसको छोड़ सकते हैं और बीज की भी उपज है जो वो लगभग लगभग आपकी पाँच से छः क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से दो कटाई के बाद आ जाती है। और जो उपज की बात है, जहाँ तक मेथी में सात से आठ क्विंटल और धनिया में भी सात से आठ क्विंटल आपको आराम से उपज मिल जाती है। और जो सौंफ में है, सौंफ में आपको नौ से दस क्विंटल के आसपास प्रति एकड़ के हिसाब से उपज प्राप्त हो सकती है। और किसान भाइयों, इसमें और ज़्यादा कुछ मतलब ये ऐसी क्रॉप है जो हमारे इस एरिए के लिए, जो हरियाणा का है, इसके लिए काफ़ी लाभदायक है। अगर किसान भाई मतलब जो पत्तों के लिए है, पत्तों के लिए तो इसको मान लिया जैसे मेथी है, धनिया है, इसको आप पूरा मतलब सितंबर से लेके मार्च तक भी लगा सकते हैं। और जिन किसान भाइयों के पास कोई बाग है या कोई मतलब जैसे कोई शेड नेट वगैरह यूज़ करते हैं फिफ्टी परसेंट का, उसमें तो आप ऑफ सीजन में भी ले सकते हो। उस टाइम पर धनिया की कीमत का आपको पता है कम से कम सौ रुपये किलो प्रति प्रति किलो पत्ते हो जाते हैं। तो किसान भाई ज़रूर करें ये, अगर वो थोड़े एरिया में भी शेड नेट लगा लेंगे तो उसमें काफ़ी मुनाफा ले सकते हैं। धन्यवाद किसान भाई।